इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। Gramogil suspension एक antibiotic दवा है जो bacteria और parasite infection की विस्तरित range के खिलाफ असरदार है। बच्चों में इसका उपयोग दांतों, फेफ़णों, गेस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, मूत्र पत और जननांग पत के संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है। अपने बच्चे को Gramogil suspension को खाने से पहले या उसके बाद निश्चित समय पर मूँ से खिलाएं। दोहराएं लेकिन अगली खुराक का समय होने पर दोहरी खुराक न दें। खुराक और इलाज की अवधी आपके बच्चे के infection का प्रकार और उसकी गंभीरता, बच्चे की उम्र और शरीर के वजन पर निर्भर करेगी। इसलिए डॉक्टर दोहरा बताई गई खुराक, समय और तरीके के अनुसार ही दवा दें। इस दवा को लेने के बाद कुछ बच्चों में मामूली और अस्थाई side effect हो सकते हैं। इनमें मिचली आना, उल्टी, धातु जैसा स्वाद, सिर्दर्द, भूक में कमी, पेट में एंठन और हलके तवचा पर रैश शामिल हैं। आमतोर पर ये side effect आपके बच्चे के शरीर के दवा के प्रती अनुकूलित होते ही ठीक हो जाते हैं। हाला कि यदि ये side effect लंबे समय तक बने रहते हैं या आपके बच्चे को परेशान करते हैं, तो आपको बिना किसी देरी के अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।